जय हिंद साथियों, Vanshika all job Hindi channel में स्वागत है। साथियों, एक और वैकेंसी निकल के आ गई है। जो कैंडिडेट रात दिन आर्मी का, आर्मी के लिए जुनून और जुनून के साथ मेहनत करते हैं, उन कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी निकल के आई हुई है। ये वैकेंसी दसवीं आईटीआई बेस पर है। ओनली दसवीं पास कैंडिडेट भी आवेदन कर सकता है। साथियों, वैकेंसी जो निकली हुई है Indian army selection centre East Allahabad में वैकेंसी निकली हुई है। डिपार्टमेंट जो है selection centre East Allahabad. Post name post name बता दे रहे हैं कौन सा पोस्ट आर्मी में कौन सा पोस्ट निकला हुआ है। पहले स्टेनोग्राफर ग्रेड ग्रेड सेकेंड में mess mess waiter, messenger, watchman, gardener, housekeeper की पोस्ट निकली हुई है। जो कैंडिडेट आर्मी के लिए मेहनत करते हैं वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी है साथियों उन्नीस वैकेंसी है, टोटल उन्नीस वैकेंसी है। फार्म स्टार्ट, फार्म जो भरना है ऑफलाइन भरना है, ऑफलाइन भरना है सोलह चार दो हज़ार बाईस से, यानी सोलह अप्रैल दो हज़ार बाईस से। फार्म अप्लाई लास्ट डेट जो है छः पाँच दो हज़ार बाईस है, यानी छः मई दो हज़ार बाईस है। बाईस तक आप लोग साथियों आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें, एज काउंट छः पाँच दो हज़ार बाईस से जनरल कैटेगरी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, अट्ठारह से पच्चीस ईयर्स कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट अट्ठारह से अट्ठाईस ईयर्स तक कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट अट्ठारह से अट्ठाईस वर्ष तक आवेदन कर सकते हैं। एससी एसटी के कैंडिडेट अट्ठारह से तीस तक कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। साथियों, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो फर्स्ट स्टेनोग्राफर के लिए उसमें बारहवीं पास होना चाहिए, साथ में दस मिनट में अस्सी वर्ड और और पैंसठ हिंदी कंप्यूटर पे टाइपिंग होना चाहिए। दूसरा जो पोस्ट निकला हुआ है साथियों, दूसरा पोस्ट है मैसेंजर। मैसेंजर में दसवीं पास होना अनिवार्य है। चौथा पोस्ट है वॉचमैन। वॉचमैन में भी दसवीं पास होना अनिवार्य है। गार्डनर, गार्डनर में भी दसवीं पास मांगा गया है। हाउसकीपर में दसवीं पास होना चाहिए। एग्जामिनेशन फीस यानी जो फार्म का शुल्क है वो फ्री है, यानी एक भी रुपया मांगा नहीं गया है। सेंटर एग्जामिनेशन यानी सेंटर कहाँ बनाया जाएगा, आप लोग कहाँ पे जाएंगे एग्ज़ाम देने के लिए, तो प्रयागराज यूपी में बनाया गया है। प्रयागराज यूपी यानी इलाहाबाद में। और साथियों वैकेंसी डिटेल बता देते हैं। Selection centre east Allahabad vacancy जो डिटेल है, यानी जो वैकेंसी, वैकेंसी है यानी कितनी पोस्ट में कितनी जगह खाली है, ये बताने जा रहा हूँ। वीडियो अंत तक देखिएगा, नहीं तो समझ नहीं आएगा, स्किप मत करिएगा, वीडियो को फुल देखिएगा तभी समझ आएगा। स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट निकली हुई है, चार पोस्ट है। इसके बाद दूसरा जो है रूम ऑर्डरली, रूम ऑर्डरली में जो पोस्ट निकली हुई है पांच पोस्ट है। मेस वेटर में एक पोस्ट है, मैसेंजर में एक पोस्ट है, वॉचमैन में चार पोस्ट है, गार्डनर में एक पोस्ट है, हाउस कीपिंग में तीन पोस्ट है। और साथियों ये तो हो गया पोस्ट। डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड यानी डॉक्यूमेंट साथ में क्या-क्या लगाना है फार्म भरते समय वो बता दे रहा हूँ, बहुत ज़रूरी है साथियों, इसको ध्यान से एकदम देखिएगा। डॉक्यूमेंट जो आप लोग का डॉक्यूमेंट फोटोकॉपी हो गया यानी जेरोक्स बोलते हैं, वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। सेल्फ अटेस्टेड मतलब होता है स्वयं अपने से प्रमाणित होना चाहिए, यानी अपना जो भी कैंडिडेट अपना भरेगा अपने नाम का साइन मारेगा, उसी को सेल्फ अटेस्टेड बोलते हैं, यानी स्वयं अपने से प्रमाणित। ये बहुत ध्यान है साथियों, नहीं तो ध्यान नहीं दोगे तो फार्म रिजेक्ट भी हो सकता है। और साथियों send the form by ordinary post only, आपको ओनली गांव में आपका जो पोस्ट ऑफिस होगा या आपका जो सिटी पड़ता होगा वहाँ पोस्ट ऑफिस होगा, पोस्ट ऑफिस, पोस्ट ऑफिस के द्वारा इस फार्म को भेजना है साथियों।
पोस्ट ऑफिस के द्वारा इस फार्म को भेजना है। और साथियों, एक बात और है, आप लोग स्पीड पोस्ट नहीं करेंगे, साधारण डाक द्वारा, ओनली साधारण डाक द्वारा आप लोग को फार्म को भर कर भेजना है। और भी document self assistant self assisted होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं पास का ज़रूर होना चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड कर लेना है। एक्सपीरियंस अगर हो, होगा तो उसका भी सेल्फ असिस्टेंट होना चाहिए। साथ ही हो फार्म भरते समय दो लिफाफा होगा, दो लिफाफा पर एक पे पच्चीस रुपये का डाक टिकट, एक पे पच्चीस रुपये का डाक डाक टिकट चिपका के आप लोग फार्म के साथ में भेजिएगा। साथियों, दो लिफाफा होना चाहिए, पच्चीस स्टैम्प यानी पच्चीस रुपये का दो डाक टिकट होना चाहिए। फार्म सेंडिंग एड्रेस, फार्म कहाँ भेजना है ये भी आप लोग को इस चैनल में बता रहे हैं। Selection centre east Allahabad, Karippa RD canton, civil line, Prayagraj, UP. Pin code जो है two one one double zero one है। साथियों, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता दे रहे हैं। सिलेक्शन प्रोसेस पहले आप लोग का कॉलिंग आएगा तो रिटेन होगा, रिटेन यानी परीक्षा होगा। परीक्षा आपको क्वालिफाइड अगर परीक्षा कर लेंगे तो उसके बाद आप लोग का जो होगा ट्रेड टेस्ट होगा, फिर डॉक्यूमेंट होगा, फिर मेडिकल होगा, मेडिकल होने के बाद फिर फाइनल प्रोसेस होगा। और साथियों, एक बात और, रिटन एग्जाम जो सिलेबस है उसके बारे में बता दे रहा हूँ। दसवीं लेवल पर होगा, यानी दसवीं के हिसाब से क्वेश्चन पूछेगा। और बता दे रहे हैं जनरल में पचास क्वेश्चन होगा, पचास मार्क होगा। जनरल के बाद साथियों आता है मैथ, मैथमेटिक्स में पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क होगा, रीजनिंग में पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क होगा, इंग्लिश में पचास क्वेश्चन पचास मार्क होगा। यानी टोटल साथियों डेढ़ सौ क्वेश्चन और डेढ़ सौ नंबर का होगा। टाइमिंग आप लोग को दिया जाएगा एग्जाम में टू आवर्स यानी दो घंटा दिया जाएगा। और साथियों और साथियों एक बात और बता देना चाहता हूँ, आप लोग use blue and black pen use कर सकते हैं परीक्षा में, वो भी बॉल पॉइंट पेन ओनली होना चाहिए।
और साथियों, एक बात और बताना चाहता हूँ, no negative marking for wrong answer, यानी जो गलत आंसर आप लोग करेंगे उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जो साथियों दिल से आर्मी की तैयारी करते हैं वो परीक्षा दे सकते हैं। और साथियों, एक बात और बताना चाहता हूँ, जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा रिटेन में अगर जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट 35% मार्क ला देता है तो वह कैंडिडेट क्वालिफाई हो जाएगा। ओबीसी, एसटी, एससी की कैंडिडेट 30% अगर एग्ज़ाम में क्वालिफिकेशन पास कर लेता है 30% तो वह एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेगा। साथियों, आप लोग Vanshika all jobs Hindi channel को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, ताकि आने वाला जो भी वैकेंसी हो इस चैनल के माध्यम से आप लोग को पता चले। धन्यवाद साथियों।